हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Topic Study में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के Online test में हम देखने वाले हैं जीके के कुछ और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं। तो आपको ये टेस्ट पूरा एंड तक लगाना है और इन क्वेश्चन में से आप कितने स्कोर कर पाते हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। और अगर आप चाहते हैं डेली इसी तरीके से Online test का नोटिफिकेशन लेना, साथ ही साथ मैं तो Reasoning का भी नोटिफिकेशन लेना, तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आपके पास डेली नोटिफिकेशन पहुंचना स्टार्ट हो जाएगा। और हाँ, अगर आपको ये टेस्ट पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा और अपने दोस्तों को फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करिएगा ताकि दूसरे स्टूडेंट की भी हेल्प होती रहे। इससे पहले जितने भी Online test की वीडियोस अपलोड हो चुके हैं उनकी एक सेपरेट playlist बना के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां से जाके आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। आपको हर एक क्वेश्चन में पाँच से छः सेकंड दिए जाएंगे, उस पाँच से छः सेकंड में आपको क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में बताना होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह को भारत सरकार ने कब अपनाया? बस आपको इतना बताना है कमेंट बॉक्स में ए बी सी डी में से कौन सा राइट आंसर है। तो दोस्तों बिल्कुल सही, 26 जनवरी 1950 को भारत का राष्ट्रीय चिन्ह भारत सरकार ने अपनाया था, तो राइट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू, भारत का राष्ट्रीय गान जन गण मन को संविधान सभा ने कब अपनाया? तो दूसरे का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, 24 जनवरी 1950 को। दोस्तों दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, संविधान के किस अनुच्छेद में वार्षिक वित्तीय बजट का वर्णन किया गया है? तो दोस्तों राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा 112 में। क्वेश्चन नंबर फोर, भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए सारे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, तो बिल्कुल एंड तक देखा करें वीडियो को, ज़्यादा बड़ी वीडियो भी नहीं मैं बनाता हूँ। फोर का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, कालिदास को। कालिदास को भारत का शेक्सपियर कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, संसार का सबसे बड़ा महाकाव्य है। संसार का सबसे बड़ा महाकाव्य आपका महाभारत है। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हिंदी विषय के लिए प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
Sumitra Nandan Pant is the right answer, यानी कि ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे अधिक बार बजट किसने पेश किया? सभी को पता होगा इसका राइट आंसर, जितने स्टूडेंट को भी पता है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आंसर बता दीजिएगा। बिल्कुल सही है, Morarji Desai is the right answer. Morarji Desai ने सबसे अधिक बार बजट पेश किया है, ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एट, आधुनिक युग की मीरा के नाम से किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, महादेवी वर्मा को। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को संविधान सभा के द्वारा कब अपनाया गया? ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पता होना चाहिए आपको। तो बिल्कुल सही है, अगर आप यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी लगा रहे हैं, 22 जुलाई 1947 को 1947 में। ठीक है, 22 जुलाई 1947 में राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन है, संस्कृत व्याकरण के जनक किसे माना जाता है? तो देखिए यहाँ पे संस्कृत व्याकरण के जनक किसे माना जाता है? पाणिनि को। ठीक है, तो पाणिनि यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि option D is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? मुंडकोपनिषद से। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। भाई जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूँ ना, रट लीजिए आंख मीच के, चाहे वीडियो आपको दो बार देखनी पड़े चाहे चार बार देखनी पड़े, पीडीएफ भी इसकी मिल जाती है, वीडियो का एंड तक देखिए, बता दूंगा कहाँ से आपको पीडीएफ मिलेगी। ठीक है, बट सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, रट लीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर देखें यहाँ पे हो जाएगा आपका option D, doctor Sarvepalli Radhakrishnan is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे?
तो राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? बदरुद्दीन तैयब जी। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। संसार की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो सभी को पता होगा, हर एक स्टूडेंट का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में आ जाना चाहिए इस क्वेश्चन का। तो 14 का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, नील नदी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? तो बिल्कुल सही है, राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, मुंबई भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है। क्वेश्चन नंबर 16 है, नासिक में किस नदी के किनारे कुंभ का मेला लगता है? तो नासिक में आपका किस नदी के किनारे कुंभ का मेला लगता है? D is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है, भौगोलिक दृष्टि से भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? अरावली। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 18, जवाहर सागर बांध किस नदी पर स्थित है? जवाहर सागर बांध किस नदी पर स्थित है? तो बिल्कुल सही है, अगर आप यहाँ पे ऑप्शन बी राइट आंसर लगा रहे हैं, चंबल नदी पर जवाहर सागर बांध स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, मुगलों की राजकीय भाषा क्या थी? तो देखिए मुगलों की जो राजकीय भाषा थी वो फारसी थी। राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, याद रखिएगा मुगलों की राजकीय भाषा फारसी थी। Question number twenty, very very important, Simon commission कब भारत आया था? साइमन कमीशन कब भारत आया था? तो ये आया था 3 फरवरी 1928 को। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 21, आराम हराम है का नारा किसने दिया था? आराम हराम है का नारा किसने दिया था? देखिए 21 का राइट आंसर आप अगर ऑप्शन डी लगाने तो बिल्कुल सही है, जवाहरलाल नेहरू जी ने दिया था, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22, एलोरा गुफा का निर्माण किसने कराया था?
तो एल, एलोरा गुफा का निर्माण किसने कराया था? राष्ट्रकूटाओं ने। तो राइट आंसर आपका राष्ट्रकूटों हो जाएगा। ठीक है, राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। विदेशी यात्री इब्न बतूता किस देश का था? विदेशी यात्री इब्न बतूता किस देश का था? तो बिल्कुल सही है अगर आप यहाँ पे ऑप्शन बी लगा रहे हैं, Morocco is the right answer. Question number twenty four, Hazrat Mohammad साहब को कहाँ दफनाया गया? हजरत मोहम्मद साहब को कहाँ दफनाया गया? देखिए ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका और ये राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, मदीना में। ठीक है, मक्का मदीना आपने सुना होगा, तो वहाँ पे दफनाया गया था हजरत मोहम्मद साहब को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम क्या था? मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम क्या था? सॉरी क्या है, था या है, आप कुछ भी बोल सकते हैं। तो 25 का राइट आंसर अगर आप ऑप्शन सी लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है, इंडिका। बहुत बार क्वेश्चन रिपीट होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा लीजिएगा। देखिए 26 ही क्वेश्चन थे और 26 के 26 मतलब एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 26 है, सती प्रथा पर पूर्ण प्रतिबंध किस गवर्नर जनरल ने लगाया था? तो देखिए यहाँ पे 26 का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, तो इसकी पीडीएफ मैं आपको बताता हूँ कहाँ से मिलेगी। देखिए ये तो ये पूरी की पूरे इनके आंसर हो गए सारे के सारे, आप यहाँ से देख सकते हैं। और ये पीडीएफ आप।